ये सोचकर सीना चोड़ा हो जाता है कि गांधी भारत में पैदा हुए थे हम गांधी के वंचज हैं ये सौभाग्य हमारा है कितने खुश नसीब थे वो लोग जिन्होंने गांधी को देखा होगा जितने सहासी मन से उतना ही मुलायां अपनों के लिए लड़ते हुए भी वो गांधी जिसकी सत्य और अहिंसा की ताकत ने दुनिया की सारी ताकतों को बौना कर दिया थे वो गांधी जिसके बारे में अलबर्ट आइंस्टाइं कहा करते थे कि आने वाली नसले इस बात पर यकीन नहीं कर पाएंगी कि हार्ड मास का कोई पुतला ऐसा भी था जिसक करिश्मे के सामने दुनिया की सारी शक्तियां नदमस्तक हो गई साउट आफरिका में पिछडों शोशितों और अन्य वर्गों के अधिकार के लिए लड़ाई लड़ने वाले गांधी अपने देश के लोगों की गरीबी से अधिर होकर आधी धोती में पूरा जीवन बुजारने वाले गांधी दुनिया की सबसे शक्तिशाली ब्रिटिश क्राउन की आँख में आँख डाल कर उसकी तानाशाही का विरोध करने वाले गांधी गांधी केवल व्यक्तित्व नहीं थे गांधी स्वयम में एक यूग है ऐसा यूग जिसमें न्याय की लड़ाई है ऐसा यूग जिसमें अधिकारों के लिए संगर्श है ऐसा यूग जिसमें इंसानियत और दूसरे का दुख महसूस करने का साहस है ऐसा यूग जिसमें राम सिर्फ नाम नहीं मरियादा और करता वे है शाहिद यही कारण है कि गांधी के जाने के 76 साल बाद भी गांधी के सामने जुके बिना सत्य और हिंसा प्रमानित नहीं हो सकते अमरीका से लेकर योरोप तक अफरीका से लेकर आस्टेलिया की गलियों तक आपको गांधी देख जाएंगे उनका कद कितना बड़ा है उनका ओदा कितना उंचा है उनकी मूर्ती के सामने जुके होए लोगों से पता चलता है आज जब कोई हिंदुस्तानी भारत से बाहर किसी दूसरे देश में जाता है तो वहाँ उसकी इज़त इसलिए भी होती है क्यूंकि वो गांधी के देश से आया है रंग भेट से लड़ने वाले नेंसल मंडेला जेल में लगभग तीन दशक गुजारने के बाद जब जेल से बाहर निकले तो मुस्कुराए पत्रकारों ने उनसे पूछा कि इतनी मुश्किल के बावजूद भी आप मुस्कुरा रहे हैं मंडेला ने कहा मैंने गांधी को पड़ा है ये है गांधी की ताकत सारी दुनिया में आइनसात्मक आंदोलनों के प्रेणना स्रोत हैं गांधी देश की आजादी के लिए गोली, बंदूक, तोप और गोलों के खतरनाक अंजाम से बेफिकर होकर निहत्ते लड़ते गांधी मार्टिन लूथर किंग ने जिनके सिध्धानतों पर चल कर अपने देश में आफ्रिकन अमेरिकन्स को समानता का दिकार दिलवाया वो हैं गांधी बर्तमान युग में पैदा हुए अहिंसा के सबसे बड़े दूत लियो टॉल्स्टॉय भी गांधी के पत्र का इंतजार किया करते थे जिस चारली चैपलन के पीछे दुनिया दिवानी थी, वो चारली चैपलन गांधी से मिलने के लिए बिताब रहते थे आज दुनिया के सैक्रो देशों में, अंगिन चैरों में आपको पतले दुबले लाठी टे के गांधी की प्रतिमा दिख जाएगी जहां दुनिया की नामचीन विभूतियां जुक जुक कर फूल अर्पित करती, फूल चड़ाती नजर आएगी आज जब हम गांधी को याद करते हैं, तो अपने इतिहास के गौरफ को जिन्दा करते हैं जब बापू का नाम लेते हैं, तो हिंदुस्तान की असली ताकत का एसास करते हैं गांधी भले इस दुनिया में नहीं, मगर दुनिया के दिलों में हैं गांधी गांधी मोहबत की परंपरा बनकर हिंदुस्तान के सीनों में धड़कते हैं आज भी सब्ते की पकडंडियों पर चलते हुए गांधी मिल जाएंगे आप बस दिल से याद तो कीजिए गांधी को